नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में जल्द होगी शिक्षकों की एक और बहाली, Inspire Award के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख बढ़ी। दुनिया की सबसे ऊंची सड़क को Bihar की बेटी ने दौड़ कर किया फतह। राबड़ी देवी के साथ इस दिन देवघर जाएंगे लालू। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप निकले धोनी के फैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में जल्द होगी शिक्षकों की एक और बहाली। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार बहुत जल्दी Bihar में शिक्षकों की एक और बहाली होने वाली है। इसके लिए विभाग की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। ऐसी उम्मीद की जा रही है कि अगले माह अक्टूबर या नवंबर में नई बहाली के लिए विज्ञापन जारी हो सकता है। इसको लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक और शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के बीच एक बैठक भी हुई है। मालूम हो कि भविष्य में होने वाली यह शिक्षक भर्ती भी Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा करवाई जाएगी। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार सीएम नीतीश के द्वारा विभाग को निर्देश दिया गया है कि राज्य में शिक्षकों की कमी पूरी हो सके, इसके लिए Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से वर्तमान शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी होने के तत्काल बाद शिक्षक नियोजन की एक और तैयारी की जाए। Bihar से चलने वाली यह तीन जोड़ी ट्रेनें हुई रद्द। पूर्व मध्य रेलवे के द्वारा रेलवे की ऑफिशियल साइट्स पर जानकारी देते हुए बताया गया है कि Varanasi yard remodelling के लिए NI कार्य के मद्देनजर Bihar से चलने वाली तीन जोड़ी ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। ऐसे में अगर आप भी इस रूट में यात्रा करने वाले हैं तो रेलवे की ओर से जारी किए गए इस लिस्ट को एक बार जरूर देख ले। बता दें कि जो ट्रेनें रद्द रहने वाली है उनमें गाड़ी संख्या एक दो तीन पाँच पाँच पटना जम्मू तवी अर्चना एक्सप्रेस ट्रेन नौ बारह सोलह उन्नीस तेईस छब्बीस एवं तीस सितंबर तथा तीन सात दस एवं चौदह अक्टूबर को रद्द रहेगी। वहीं इसके अलावा गाड़ी संख्या एक दो तीन पाँच छः जम्मू तवी पटना अर्चना एक्सप्रेस ट्रेन दस तेरह सत्रह बीस चौबीस एवं सत्ताईस सितंबर तथा एक चार आठ ग्यारह एवं पंद्रह अक्टूबर को रद्द रहेगी। गाड़ी संख्या एक चार पाँच दो तीन बरौनी अम्बाला कैंट हरिहर एक्सप्रेस ग्यारह चौदह अठारह इक्कीस पच्चीस एवं अट्ठाईस सितंबर तथा दो पाँच नौ बारह एवं सोलह अक्टूबर को रद्द रहेगी। गाड़ी संख्या एक चार पाँच दो चार अम्बाला कैंट बरौनी हरिहर एक्सप्रेस नौ बारह सोलह उन्नीस तेईस छब्बीस एवं तीस सितंबर तथा तीन सात दस एवं चौदह अक्टूबर को रद्द रहेगी। गाड़ी संख्या एक तीन दो पाँच सात दानापुर आनंद विहार जनसाधारण एक्सप्रेस ग्यारह सितंबर से पंद्रह अक्टूबर तक रद्द रहेगी और गाड़ी संख्या एक तीन दो पाँच आठ आनंद विहार दानापुर जनसाधारण एक्सप्रेस बारह सितंबर से सोलह अक्टूबर तक रद्द रहेगी। बीएड और डीएलएड पास अभ्यर्थियों के लिए नोटिस। Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर एक अहम नोटिस जारी किया गया है, जिसके तहत आयोग की ओर से लगभग उन्यासी हजार प्राथमिक शिक्षक के पद पर आवेदन करने के लिए बीएड पास अभ्यर्थियों को डीएलएड सर्टिफिकेट अपलोड करने का मौका दिया है। बता दें कि आयोग की ओर से कहा गया है कि वैसे अभ्यर्थी जो बीएड के साथ साथ डीएलएड की भी योग्यता रखते हैं वह नौ से ग्यारह सितंबर तक वेबसाइट पर अपने डैशबोर्ड पर लॉगिन करने के उपरांत अपना डीएलएड सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं।
मालूम हो कि सुप्रीम कोर्ट के तरफ से 11 अगस्त 2023 को दिए गए फैसले के आलोक में Bihar सरकार को प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक नियुक्ति के बारे में निर्णय लेने को कहा है। वहीं बीएड पास अभ्यर्थी भी Bihar सरकार से मांग कर रहे हैं कि उन्होंने बीएड योग्यता के आधार पर शिक्षक भर्ती परीक्षा पास की है, ऐसे में उन्हें भी शिक्षक भर्ती में मौका दिया जाना चाहिए। Inspire Award के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख बढ़ी। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग शिक्षा मंत्रालय के द्वारा सभी जिला शिक्षा कार्यालय को नोटिफिकेशन जारी कर यह जानकारी दे दी गई है कि Inspire Award के लिए कम आवेदन आने के कारण इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख को बढ़ा दिया गया है। ऐसे में अब इसके लिए 30 सितंबर तक आवेदन किया जा सकता है। बता दें कि इस अवार्ड के तहत नौवीं से बारहवीं तक के सभी स्कूली छात्र छात्राओं से नवाचार आइडिया लिया जाता है और इसके बाद जिनका आइडिया चयन किया जाता है उन्हें विभाग की ओर से दस हजार की छात्रवृत्ति दी जाती है, जिसकी मदद से छात्र अपने आइडिया को मॉडल का रूप लेते हैं। इसके बाद जिला, राज्य एवं राष्ट्रीय स्तर पर प्रतियोगिता आयोजित की जाती है। इसमें विजेता रहने वाले प्रतिभागी को राष्ट्रीय स्तर पर पहचान मिलने के साथ राष्ट्रीय स्तर के कई विज्ञान सेमिनार, व्याख्यान आदि में शामिल होने का मौका मिलता है। Bihar में तेजी से फैल रहा लंपी वायरस। Bihar में पशुओं में लंपी वायरस तेजी से फैल रहा है। वहीं इस रोग के लिए बाजार में कोई दवा भी उपलब्ध नहीं है। ऐसे में पशुओं का उपचार घरेलू उपचार से किया जा रहा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि लंपी वायरस पूर्वी चंपारण में सबसे तेजी से फैल रहा है। पशुपालन विभाग के द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार 27 में से 25 प्रखंड में लंपी वायरस के चपेट में आ चुके हैं। पशुपालकों को पशु चिकित्सकों के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि लंपी रोग से बचाव के लिए पशुओं की सुरक्षा के साथ उन्हें पौष्टिक आहार भी दिया जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पशुओं में यह बीमारी खून चूसने वाले कीड़ों से फैलता है, जिससे कि पशुओं के शरीर पर गांठें बनने लगती हैं। उन्हें तेज बुखार आता है, सर दर्द और गर्दन के हिस्सों में काफी दर्द होता है। इस दौरान पशुओं में दूध की क्षमता भी कम हो जाती है। विश्व फिजियोथेरेपी दिवस पर राजधानी में फ्री हेल्थ चेकअप कैंप का हुआ आयोजन। आज विश्व फिजियोथेरेपी दिवस के अवसर पर रोटरी क्लब ऑफ कंकड़बाग एवं brain and spinal injury centre के तत्वावधान में राम सुंदर दास पार्क एमआईजी कंकड़बाग में फ्री हेल्थ चेकअप कैंप का आयोजन किया गया, जिसमें कमर, घुटना, गर्दन एवं नस से संबंधित रोगों को सलाह एवं उपचार किए गए। इस दौरान सरल पाथ लैब के द्वारा कुल अंठावन लोगों का ब्लड शुगर लेवल की जांच किया गया। बता दें कि इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में डीजी विजिलेंस आलोक राज ने भाग लिया एवं डॉक्टर सुजीत कुमार ने मरीजों को जाँच एवं उपचार किया। इस फ्री हेल्थ चेकअप कैंप में रोटरी क्लब ऑफ कंकड़बाग के सम्मानित सदस्य ने अपना बहुमूल्य योगदान दिया। वहीं डॉक्टर सुजीत कुमार ने बताया कि 8 सितंबर को पूरे विश्व में भौतिक चिकित्सक के सम्मान देने एवं समाज में जागरूकता लाने के लिए चिकित्सक अपनी तरह से आयोजन करते हैं। उन्होंने कहा कि भौतिक चिकित्सा विज्ञान आज मेडिकल के क्षेत्र में बहुत ही जरूरत हो गया है। छठ दिवाली में हवाई किराए में खर्च होंगे इतने रुपए। छठ दिवाली के मौके पर सभी लोग अपने अपने घर जाते हैं। ऐसे में हवाई किराए में भी बढ़ोतरी होती है। बता दें कि 10 नवंबर से दिल्ली और मुंबई के किराए में काफी अधिक बढ़ोतरी होने वाली है। वहीं त्योहार के कारण हाल यह है कि अन्य शहरों से पटना आने का किराया 2 से 3 गुना तक महंगा हो चुका है।
एक नवंबर से बेंगलुरु से पटना आना काफी महंगा होगा। बता दें कि बेंगलुरु पटना मार्ग पर हवाई किराया अक्टूबर तक दस हजार रुपए के नीचे है। वहीं नवंबर की शुरुआत से ही यह बारह हजार से अधिक है। सामान्य दिनों में बेंगलुरु से पटना आने का किराया सात से आठ हजार के बीच रहता है। कोलकाता से पटना आने का किराया अक्टूबर से ही बढ़ चुका है। दरअसल छठ और दिवाली के बीच सफर करने वाले यात्रियों की संख्या काफी अधिक होती है। यही वजह है कि विमान का किराया सातवें आसमान पर पहुंच चुका है। राजेंद्र सेतु पर वाहनों की आवाजाही आज रात 10 बजे से जाएगी थम। आज रात 10 बजे से उत्तर और दक्षिण Bihar को जोड़ने वाले गंगा नदी पर बने सबसे पुराने पुल राजेंद्र सेतु पर वाहनों का आवागमन पूरी तरह से थम जाएगा, जो कि शनिवार सुबह 6 बजे तक जारी रहेगा। यानी कि इन कुछ दिनों के लिए लोगों को काफी पैच यानी कि इन कुछ घंटों के लिए लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। दरअसल पुल पर वाहनों के आवागमन पर इसलिए रोक लगाया गया है क्योंकि इसी वर्ष मार्च के अंतिम सप्ताह से पुल की मरम्मत का कार्य चल रहा है, लेकिन अब कार्य को बड़े पैमाने पर करने का निर्णय लिया गया है। बता दें कि राजेंद्र सेतु के बीच भाग में स्लैब हटाने और नए स्लैब के लिए सरिया बांधने का काम पहले ही हो चुका है। अब इसी की ढलाई का काम होना है। पुल मरम्मत कर रही निर्माण कंपनी ने कहा है कि ढलाई काम के दौरान कंपन होने से गुणवत्ता प्रभावित हो सकती है, इसलिए सड़क मार्ग पर वाहनों की आवाजाही शुक्रवार रात 10 बजे से शनिवार सुबह 6 बजे तक बंद रहेगी और फिर वाहनों की आवाजाही शुरू हो जाएगी। दुनिया की सबसे ऊंची सड़क को Bihar की बेटी ने दौड़ कर किया फतह। आज के समय में Bihar की बेटियां भी देश की अन्य बेटियों की तरह ही कदम से कदम मिलाकर चल रही है। बता दें कि Bihar के छपरा की रहने वाली साइकिलिस्ट सबिता महतो के द्वारा कुछ ऐसा काम किया गया है जिससे Bihar का नाम एक बार फिर रोशन हो गया है। दरअसल सबिता महतो के द्वारा दुनिया की सबसे ऊंची सड़क उमा लिंगा ला को दौड़कर फतह किया गया है। बता दें कि यह सड़क दक्षिणी लद्दाख में स्थित बावन किलोमीटर लंबी चिसुमले डेमचोक सड़क का सबसे ऊंचा हिस्सा है। ऐसा करने वाली सबिता महतो दुनिया की पहली महिला बन गई है। इस उपलब्धि को हासिल करने में उन्हें कुल 18 दिन लगे। इस पर चढ़ाई करने की शुरुआत उन्होंने मनाली से 19 अगस्त को की थी। वहीं उनकी चढ़ाई खत्म 5 सितंबर को हुई। इस दौरान उन्होंने दौड़कर 570 किलोमीटर का सफर पूरा किया। इससे पहले वह इस सड़क पर वर्ष 2022 में साइकिल से सफर तय करने वाली पहली साइकिलिस्ट बनी थी। अशोक धाम मंदिर में मनाया गया केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का जन्मदिन। आज केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का बहत्तरवां जन्मदिन है। ऐसे में आज उनके जन्मदिन लखीसराय के प्रसिद्ध अशोक धाम मंदिर में रुद्राभिषेक का आयोजन कर मनाया गया। इस दौरान सभी के द्वारा उनके उज्जवल भविष्य और दीर्घायु जीवन की कामना की गई। वहीं देश भर में शांति, स्नेह और सद्भाव बनाए रखने के लिए तथा आपसी एकता और अखंडता को बरकरार रखने के लिए भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग के समक्ष समर्थकों एवं भाजपा कार्यकर्ताओं के द्वारा जलाभिषेक किया गया। इसके बाद पूजा पाठ पूरा होने के बाद सभी को प्रसाद वितरित किया गया और इन सब के अलावा मंदिर परिसर में एक पौधारोपण भी हुआ। बता दें कि इस मौके पर मंदिर में बीजेपी जिलाध्यक्ष दीपक कुमार सिंह, भाजपा नेता राम शोभा सिंह, प्रसिद्ध चिकित्सक डॉक्टर प्रवीण सिन्हा सहित दर्जनों समर्थक एवं कार्यकर्ता मौजूद रहे।
पाँच नवंबर को पटना में JDU का भीम संसद कार्यक्रम, सीएम नीतीश भी होंगे शामिल। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी रणनीति बनाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में अब JDU की ओर से भी 5 नवंबर को Bihar की राजधानी पटना में भीम संसद कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा, मंत्री अशोक चौधरी और मंत्री सुनील कुमार के द्वारा बीते दिन पटना स्थित JDU कार्यालय में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर दी गई है। उन्होंने बताया कि इसका लोकसभा चुनाव को लेकर कोई मतलब नहीं है, यह आने वाली पीढ़ी को लेकर है, क्योंकि जिस तरह से बीजेपी मजबूत हो रही है और आरएसएस के एजेंडे को आगे बढ़ा रही है, उससे ऐसा लग रहा है जैसे बीजेपी देश का तिरंगा बदलकर भगवा कर देगी। बीजेपी संविधान को बदलना चाहती है, आरक्षण को समाप्त करना चाहती है। ऐसे में लोगों को जागरूक करना बेहद जरूरी है। उन्होंने बताया कि इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह समेत पार्टी के सभी मंत्री और बड़ी संख्या में नेता और कार्यकर्ता शामिल होंगे। Prashant kishore का परिवारवाद पर हमला। जनसुराज पदयात्रा के सूत्रधार Prashant kishore ने परिवारवाद पर हमला करते हुए कहा कि मुजफ्फरपुर का हाल देखिए, एक ही परिवार के आदमी पिछले 30 साल से यहां सांसद बन रहे हैं और यहां के हर पत्रकार प्रबुद्ध लोग भी उन्हें वोट कर रहे हैं। आप दूसरे को क्यों दोष दे रहे हैं कि कोई लोग गलत वोट कर रहे हैं? आप सबको मालूम है कि वो आदमी काम कर नहीं रहा, पर इसके बावजूद आप उन्हें वोट कर रहे हैं। सांसद के बाबूजी को जिताया, पहले आपने आरजेडी के नाम पर, फिर उनको आपने उन्हें JDU से जिताया, अब आप उसी परिवार के आदमी को बीजेपी से जिता रहे हैं। कोई परिवर्तन आया? नहीं आया, आगे भी नहीं आएगा। कल होकर वो जन सुराज से ही जीत जाते हैं तो इससे क्या परिवर्तन हो जाएगा? यही बात तो लोगों को समझा रहे हैं। जब तक समाज नहीं जागरूक होगा तब तक जब जिसका हवा रहेगा वो उसी सिंबल से जीत जाएगा। राबड़ी देवी के साथ इस दिन देवघर जाएंगे लालू। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और पत्नी राबड़ी देवी के साथ राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव 10 सितंबर को देवघर जाने वाले हैं, जहां वे देवघर में पूजा अर्चना करेंगे। बता दें कि इससे पहले बीते दिन जन्माष्टमी के मौके पर लालू यादव अपने बड़े बेटे और Bihar सरकार में मंत्री तेज प्रताप यादव के साथ बांके बिहारी मंदिर पहुंचे, जहां उन्होंने पूजा अर्चना की। वहीं मंत्री तेज प्रताप यादव ने पटना में बांके बिहारी मंदिर की स्थापना की, जहाँ पूजा करने के लिए लालू प्रसाद यादव गुरुवार की शाम को पहुंचे थे। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के मौके पर लालू प्रसाद यादव ने बांके बिहारी मंदिर में जन्माष्टमी मनाई और प्रदेशवासियों को इसकी शुभकामनाएं दी। लालू ने कहा कि भगवान कृष्ण हमारे देवता हैं। हम इस्कॉन मंदिर भी पूजा करने के लिए गए थे, जहां लाखों लोग लाइन में लगे हुए थे। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप निकले धोनी के फैन। इन दिनों भारतीय टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भी नजर आ रहे हैं। दरअसल इन दिनों महेंद्र सिंह धोनी अमेरिका में हैं। ऐसे में जो वीडियो वायरल हो रहा है वह अमेरिका का ही है, जिसमें धोनी गोल्फ खेलते नजर आ रहे हैं और इस दौरान उनके साथ डोनाल्ड ट्रंप भी मौजूद होते हैं। बता दें कि इस पोस्ट पर लगातार लोगों के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया दी जा रही है। वहीं इस पोस्ट को महेंद्र सिंह धोनी के करीबी और बिजनेसमैन हितेश सांघवी के द्वारा इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया गया है। इस पोस्ट को शेयर करते हुए उन्होंने कैप्शन में लिखा है, महेंद्र सिंह धोनी डोनाल्ड ट्रंप और राजीव नायक के साथ गोल्फ, हमारी मेजबानी के लिए धन्यवाद। बता दें कि महेंद्र सिंह धोनी का आए दिन वीडियो वायरल होते रहता है, जिसे लोगों के द्वारा खूब पसंद किया जाता है।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव तीन दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव एक एक रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा, अनिल खातियात, मनोहर मंडल, प्रिंस कुमार, रंगीला भान प्रकाश, सुशील कुमार मोदी, राजीव नुनू गोलू कुमार, रमन कुमार, राजकिशोर महतो, रोशनी खातून, मोहम्मद फहीम, सुमंत कुमार, अजीत पोरस। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, राजनीति में परिवारवाद पर आपकी क्या राय है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।